बिना मेहनत किए अगर टेस्टी सब्जी खाने को मिल जाए तो कहना ही क्या है। तो वैसी ही एक सब्जी लेकर मैं आई हूँ जो बिना मेहनत किए ही ये सब्जी बनके तैयार हो जाएगी। बहुत ही कम टाइम में ये सब्जी बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए सबसे पहले मैं बता दूं कि मैं कौन हूं। हेलो फ्रेंड, मैं रुचि, मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे एकदम Different style की सब्जी, बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले दो करेला ले लें और दो प्याज ले लें, दोनों को अच्छे से छील के कट कर लें और गोल गोल कट करें, जैसा मैं दिखा रही हूँ आपको वैसे ही कट करके रख लें। और उसके बाद एक प्रेशर कुकर ले लें और कुकर में सबसे पहले प्याज का लेयर लगाएं, उसके बाद करेले का लेयर लगाएं और फिर से प्याज का लेयर लगाएं। लेयर बाय लेयर ऐसे ही दोनों चीज़ों को लगा लें अच्छे से। अगर आप ज़्यादा करेला लेंगे तो ज़्यादा प्याज भी ले लें, प्याज इसमें थोड़ा ज़्यादा लगता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और दोनों को अच्छे से हम ऐसे ही लगा लेंगे। लगाने के बाद आप अब इसमें तीन से चार कलियां लहसुन के ले लें, उसको बारीक कट कर लें, या आप चाहें तो लहसुन का पेस्ट भी बना के इसमें डाल सकते हैं। मैं कट करके डाल रही हूँ। और उसके बाद लहसुन डालने के बाद आप घर में जो नॉर्मल मसाले होते हैं डेली यूज़ वाले, वही मसाला डालना है, कुछ भी एक्स्ट्रा मसाला इसमें नहीं पड़ेगा। तो हल्दी पाउडर डाल दें, उसके बाद थोड़ा सा लाल मिर्च का भी पाउडर डाल दें, लाल मिर्च कम डालिएगा इसमें। और उसके बाद धनिया पाउडर डाल दें और जीरा पाउडर भी डाल दें। इसमें गरम मसाला नहीं पड़ेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा, थोड़ा भी गरम मसाला इसमें नहीं जाएगा। और उसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे सरसों का तेल। सरसों का तेल आप दो से तीन बड़े चम्मच डाल दें और इसमें रिफाइन नहीं डालें। अगर नहीं हो सरसों का तेल तो, तो ही रिफाइन डालें। और उसके बाद स्वादानुसार नमक डाल दें और एकदम ताज़ी दही लें, खट्टी दही नहीं डालना है इसमें, ताज़ी दही डालिएगा और अच्छे से दही को फेंट के डालिएगा। उसके बाद थोड़ा सा दो से तीन चम्मच ही पानी डालिएगा, ज़्यादा इसमें पानी नहीं डालना है क्योंकि करेला और प्याज दोनों ही पानी छोड़ देता है बाद में। और इसके बाद अब हम कुकर को बंद कर लेंगे और चूल्हे पे रख देंगे और एक सीटी हाई फ्लेम पे दिलाना है और उसके बाद मीडियम आंच करके तीन सीटी दिलाना है। और जब कुकर एकदम ठंडा हो जाए तब खोलना है इसको। कुकर ठंडा हो गया था तब मैं खोल रही हूँ और ये देखिए कितना सारा पानी छोड़ दिया है, आप देख सकते हैं पानी बहुत ज़्यादा दिख रहा है। और इसको अब हम सुखा लेंगे क्योंकि ये ग्रेवी वाली सब्जी नहीं है, ये ड्राई सब्जी ही अच्छी लगती है, तो इसका पानी सारा सुखा लेंगे। पानी सुखाने में भी ज़्यादा टाइम मुझे नहीं लगा था, तीन से चार मिनट ही लगे थे और इसका पानी बहुत जल्दी सूख गया था, आप देख सकते हैं।
और ये बन के तैयार हो गई सब्जी और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी इसकी। तो आप भी ऐसे ही बनाइएगा और अपनी फैमिली को खिलाइएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा हो सके तो। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं। ये सब्जी बनके तैयार हो गई है। इसको प्लेन चपाती या प्लेन राइस के साथ खाइए और मज़े लीजिए। कम मेहनत वाली सब्जी है ये, बिना मेहनत की ये सब्जी बनके टेस्टी सी तैयार हो गई है। तो अगर मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो
लाइक करें, फॉलो करें। Thanks for watching, bye bye, take care.